बता दें, चौरानवे हज़ार शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया में नियम व कानूनों की उड़ाई जा रही है धज्जियाँ। शिक्षा विभाग और नियोजन इकाई का अलग अलग नियम है। इस वजह से Bihar में एक बार फिर से चौरानवे हज़ार शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया में गलत तरीके से कई अभ्यर्थियों का चयन होगा। Bihar में अलग अलग नियोजन इकाई के अलग अलग नियम है। पटना जिले के नियोजन इकाई का अलग नियम है। अगर मुजफ्फरपुर जिले में आपने आवेदन दिया है तो मुजफ्फरपुर जिले के नियोजन इकाई का अलग आपको नियम देखने को मिलेगा। अगर दरभंगा में आपने आवेदन किया है तो उस जिले का अलग, बक्सर में अगर आपने आवेदन किया है तो उस जिले का अलग आपको नियोजन इकाई का नियम देखने को मिलेगा। ठीक, अगर आपने पूर्णिया जिले में आवेदन किया है तो पूर्णिया जिले का अलग नियम है। जी हाँ, आपको बता दें, कुल मिलाकर Bihar के सभी नियोजन इकाई एवं शिक्षा विभाग के अपने अपने नियम हैं। एक तरफ जहाँ शिक्षा विभाग फर्जी अभ्यर्थियों को रोकना चाह रही है, वहीं दूसरी तरफ विभाग खुद जो है स्पष्ट दिशा निर्देश ना जारी करके गलत तरीके से नियमों को दरकिनार कर जो है नियोजन इकाई अपनी मनमानी से इस बार भी गलत तरीके से कई अभ्यर्थियों को चयन करने को मजबूर है। इसका रीजन ये है कि अभी तक शिक्षा विभाग के द्वारा कोई भी स्पष्ट दिशा निर्देश नहीं जारी किया गया है। आपको बता दें कि शिक्षा विभाग को इन बिंदुओं पर ध्यान देने की आवश्यकता है। जो पहला बिंदु है वो वो ये है कि दूसरे राज्यों की महिलाओं को क्या Bihar में आरक्षण मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। जी हाँ, पहला क्वेश्चन ये है कि दूसरे राज्यों की महिलाओं को क्या Bihar में आरक्षण मिलेगा या फिर नहीं। दूसरा प्रश्न वो ये है कि टीईटी में 60 प्रतिशत अंक क्या जनरल कोटि के रिक्ति पर जो है चयन के लिए क्या 60 प्रतिशत अंक अनिवार्य है या फिर नहीं है। जी हाँ, टीईटी में 60 प्रतिशत अंक क्या जनरल कोटि के रिक्ति पर जो है चयन के लिए अनिवार्य किया गया है या फिर नहीं किया गया है। तीसरा, इंटर में 50 प्रतिशत अंक होना चाहिए, इसको लेकर के भी जो है विभाग के द्वारा कोई स्पष्ट दिशा निर्देश नहीं है, लेकिन आगे हम आपको दिखाएंगे कि नियोजन इकाई इस वजह से जो है फॉर्म भी रिजेक्ट कर रहे हैं। अगला वो ये है आपका कि बीए एवं बीएड में जो है अगर आपने बीए प्लस बीएड किया हुआ है तो आपको इंटर में 45 प्रतिशत अंक होना चाहिए, नहीं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट किया जा रहा है। तीस चौथा जो है वो आपका जो दिशा निर्देश है इसको लेकर के भी जारी करना चाहिए कि दो अंक का वेटेज जो है किसको मिलेगा। 82 मार्क्स लाया है इन अभ्यर्थी को क्या दो अंक का वेटेज मिलना चाहिए या फिर नहीं मिलना चाहिए। आपको बता दें कि इन सभी प्रश्नों को लेकर के जो है अलग-अलग नियोजन इकाई का अलग-अलग ही नियम है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये औरंगाबाद जिले के नियम है और इसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें जो अभ्यर्थी का फॉर्म को जो रिजेक्ट किया जा रहा है वो इस वजह से भी किया जा रहा है कि इंटर में 50 प्रतिशत से कम है। जी हाँ, इंटर में 50 प्रतिशत से अंक जो है वो कम है, इस वजह से इसका फॉर्म को जो है रिजेक्ट किया जा रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्राथमिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह के द्वारा ये लेटर जारी किया गया था, जिसमें कहा गया था कि बीए एवं बीएड उत्तीर्ण अभ्यर्थियों का आवेदन जो है यहाँ पर 45 प्रतिशत से कम रहने के कारण आवेदन जो है रद्द किया जा रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस वजह से भी नियोजन इकाई के द्वारा जो है फॉर्म रिजेक्ट किया जा रहा है। यहाँ पर आप देख लीजिए मुजफ्फरपुर जिला के नियोजन इकाई के द्वारा ये जारी किया गया है, जिसमें मुजफ्फरपुर जिले में अगर आपने फॉर्म भरा होगा, अगर इंटरमीडिएट में आपका 50 प्रतिशत से कम अंक है तो मेधा सूची से आपका नाम जो है हटा दिया जाएगा। जी हाँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर इंटरमीडिएट में आपका 50 प्रतिशत से कम अंक है तो आपको यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरिट सूची से आपका नाम हटा दिया जाएगा। छः एक दो हज़ार इक्कीस को यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो निर्देश दिया गया था शिक्षा विभाग के द्वारा मुजफ्फरपुर जिला शिक्षा पदाधिकारी के द्वारा कि 50 प्रतिशत से कम अंक वाले का जो है मेधा सूची में स्थान नहीं मिलेगा। साथ ही 45 प्रतिशत वाले वैसे अभ्यर्थी जो 2002 या इससे पूर्व पास हुए हैं, प्रशिक्षित हुए हैं, उन्हें ही इंटरमीडिएट में छूट मिलेगा। तो स्पष्ट दिशा निर्देश नहीं है शिक्षा विभाग के द्वारा, इस वजह से इस बार आपको बता दें कई अभ्यर्थियों का फॉर्म को रिजेक्ट किया जा रहा है। विभाग के द्वारा कोई भी स्पष्ट दिशा निर्देश नहीं जारी किया गया है इन सभी सवालों को लेकर के कि इस पर अभ्यर्थियों का चयन कैसे होगा। अभ्यर्थी ये मान के चल रहे हैं कि पूर्व में जैसा नियोजन होता आया है क्या उसी के आधार पर चयन होगा या फिर इस बार नियम में बदलाव होगा। आपको बता दें अलग अलग नियोजन इकाई का अलग अलग नियम है। पटना जिले का आप जो है किसी भी जिला के डीईओ डीपीओ से अगर जानकारी लेंगे तो उसका कुछ और कहना होता है और शिक्षा विभाग के अधिकारी का जो है कुछ और ही कहना होता है। तो ये था कुछ बिंदु इस अपडेट में, बस इतना ही। आप सभी अभ्यर्थी भी अपना राय हमें जरूर दे, आपको क्या लग रहा है।